भगवान सिब तथा उनके परिवार से भला कौन परचित नहीं है। परिवार से भला के मताबिक जब संकर भगवान से विबाह के बाद माता पारवती कैलास परवत आई थी तब उन्हें कैलास परवत पर अत्यांत अकिलापन महसूस हुआ। तु मुझे बताओ देवी लेकिन भगवान भोले ना तो अंतरिया मिठहरे उन्होंने पारवती जी के मन की बात जान ली। माता पारवती समझ गई कि सिव संकर ने उनके दिल की बात जान ली है। वह बोली अगर आप मेरे मन की बात जान ही गए हैं तो भी आप मेरे इच्छा पूर्ण नहीं कर सकते। भगवान सिव संकर मुस्कराय और बोले मैं तुम्हें ननत तो लाकर दे दूँ लेकिन क्या आप उनके साथ निभाप आएंगी। इसके बाद संकर जी ने अपनी माया से एक देवी को उत्पन किया। हालांके उनका रूप बड़ा विचितर था। वह बहुत मोटी थी और उनके पैरों में काफी दरारें थी। सिव ने उनका नाम असाबरी देवी रखा। माता पारवती अपने ननत को देख कर काफी खुस हुई। इस तरह माता पारवती को ननत मिल गई। माता पारवती ने असावरी देवी को इस्तनान करवाया और फिर भोजन पर आमंतृत किया लेकिन असावरी देवी ने जब खाना खाना सुरू किया तो माता पारवती के सारे भंडार खाली हो गए महादेव और अन्य कैलास वासियों के लिए कुछ भी सेस्न रहा ननत के ऐसे बेवार से माता पारवती को काफी बुड़ा लगा लेकिन उन्होंने किसी को कुछ नहीं कहा इसके बाद माता पारवती ने असावरी देवी को पहनने के लिए नए वस्तर भेट किये मगर वह इतनी मोटी थी कि उन्हें वस्तर छोटे पर गए इसके बाद माता पारवती दूसरे वस्तर लेने गई तो असावरी देवी ने अपने भावी के साथ मजाग करना शुरू किया ननत असावरी देवी ने हसी ठिठोली करते हुए अपने भावी को अपने पैरों के दरारों में चुपा लिया पारवती जी के लिए दरारों में सांस लेना भी मुश्किल हो गया उसी समय उधर से संकर जी माता पारवती को खोचते हुए आ गये और असावरी देवी से बोले आपको मालूम है पारवती कहा है असावरी देवी ने सरारत फरे लहजे में कहा मुझे क्या मालूम कहा है भावी तभी सिपसंकर समझ गये कि असावरी देवी कोई सरारत कर रही है उन्होंने कहा सत्य बोलो मैं जानता हूँ कि तुम जूट बोल रही हो असावरी देवी जोर जोर से हसने लगी और जोर से अपना पैर जमीन पे पटक दिया तभी पैर की दरारों में दवी माता पारवती जटके के साथ बाहर आ गई ननत के इस ब्यावार से माता पारवती का मन बहुत ज़्यादे दुखी हुआ वह गुस्से से भगवान भोले नाथ से बोली कि आपकी विसेश किरपा होगी अगर आप अपनी बहन को सुस्राल भेजतो मुझ से गलती हो गई जो मैंने ननत की इच्छा की भगवान भोले नाथ समझ गये कि भावी ननत में बहुत पटने वाली नहीं है इसके बाद उन्होंने असावरी देवी को कैलास परवत से विदा कर दिया प्राचीन काल से आरंप हुआ ननत भावी के बेच नोग जोग का सिलसिला आज तक चल रहा है